समुत्कर्ष निःश्रेयसैषमुग्रम परम साधनम नाम वीरव्रतम तदंतः स्फुरक्षतया ध्येय निष्ठा हृदंतः प्रजागर्तु तीव्रा निशम। हे प्रभु, उस वीरव्रती भावना हम में स्फूर्ति होती रहे जो उच्चतम आध्यात्मिक सुख एवं महानतम ऐहिक समृद्धि प्राप्त करने का एकमेव श्रेष्ठतम साधन है, और साथ ही साथ जो तीव्र और अखंड ध्येय निष्ठा हमारे अंतःकरण को सदैव जगाती रहे, वो तीव्र ध्येय निष्ठा यहाँ आकर और प्रगाढ़ होती है, वो तीव्र ध्येय निष्ठा यहाँ आकर और ज्यादा प्रज्वलित होती है और ज्यादा प्राण प्रण से राष्ट्र निर्माण की संकल्पना को साकार करने के लिए उस भावना को और बलवती करती है। अगर साल 2013 की बात करें, जब गुजरात के तत्कालीन मुख्यमंत्री के रूप में प्रधानमंत्री Narendra Modi ने kedarnath dham की प्राकृतिक भीषण आपदा के बाद पुनर्निर्माण की बात कही, उसमें तकरीबन अगर आंकड़ों की बात करें तो 6000 से ज्यादा लोग लापता हो गए थे, हजारों लोग मारे गए थे, 4200 से अधिक गांवों का संपर्क टूट गया था, 991 अलग-अलग जगहों पर लोग, लोगों के आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार मृत्यु हुई थी, 11,000 से ज्यादा मवेशी बाढ़ में बह गए थे, 1309 हेक्टेयर भूमि बाढ़ में तबाह हो गई थी, 2141 भवनों के नामो निशान मिट गए थे, 100 से ज्यादा छोटे मोटे होटल ध्वस्त हो गए थे और बीच में पड़ने वाला गौरीकुंड से ये मार्ग में राम, रामबाण का इलाका पूरी तरह विलीन हो गया था, जल प्रलय सरी की स्थिति थी। लेकिन उस समय जो स्वप्न रा-, प्रधानमंत्री Narendra Modi ने देखा और जो उन्होंने बाबा के धाम की और राष्ट्र निर्माण की जो उनकी भावना थी, वो यहाँ पर आकर साकार हो रही है। अब kedarnath dham एक दिव्य, भव्य, नव्य धाम के रूप में विकसित हो चुका है और प्रधानमंत्री Narendra Modi आज पहुंचे हैं, यहाँ पर रुद्राभिषेक उन्होंने किया है और अब वो कार्याभिषेक भी करेंगे। प्रधानमंत्री यहाँ पर उपस्थित जन समुदाय का अभिवादन स्वीकार कर रहे हैं। लोग अपने जनप्रिय नेता की एक झलक पाने के लिए यहाँ पर पहुंचे हुए हैं बाबा के धाम में पूजा अर्चना करने के लिए। और ऐसा भी अद्भुत संयोग जब वहां इनके जननायक भी मौजूद हैं बाबा के दरबार में रुद्राभिषेक और कार्याभिषेक करने के लिए, तो यह अद्भुत संयोग बनता है। जनता जनार्दन का अभिवादन स्वीकार कर रहे हैं प्रधानमंत्री Narendra Modi, राष्ट्रनायक Narendra Modi. इस समय नर नारायण की, नारायण की पूजा के बाद नर नारायण स्वरूप में देश की जनता जनार्दन का अभिवादन स्वीकार कर रहे हैं, जो कि एक झलक पाने के लिए यहां पर मौजूद हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi के संकल्प की सिद्धि का प्रमाण है श्री kedarnath dham. श्री kedarnath dham की अगर बात करें तो इसके पुनर्निर्माण, पुनर्विस्तार, रूपांतरण और कायांतरण की हरनिश प्रक्रिया लगातार जारी है। साल 2014 में प्रधानमंत्री Narendra Modi के पदारूढ़ होने के बाद अगर देखें तो इस पूरी के पूरी परियोजना में अब तक पहले फेज का काम पूरा हो गया है और प्रधानमंत्री Narendra Modi अद्भुत छटा का अवलोकन कर रहे हैं। बेहद विहंगम दृश्य है, अतुलनीय और अलौकिक, आध्यात्मिक, अकल्पनीय और अविश्वसनीय छटा है इस पूरे kedarnath dham की, जो कि मेरु और सुमेर पर्वतों के बीच में केदार घाटी में बाबा का दिव्य धाम है। जो यहाँ पर स्थायी निर्माण कार्य किए गए हैं, जो यहाँ पर पुनर्निर्माण और पुनर्विस्तार का कार्य किया गया है, उसकी जानकारी दे रहे हैं उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और साथ ही साथ श्री बद्री kedarnath dham से संबंधित अधिकारीगण, उत्तराखंड के राज्यपाल और उत्तराखंड के मुख्यमंत्री सभी प्रधानमंत्री Narendra Modi के साथ हैं और साथ ही साथ यहाँ पर बद्री kedarnath dham के अनेक वरिष्ठ अधिकारी मौजूद हैं, जो कि बता रहे हैं कि किस तरीके से रूपांतरण और कायांतरण हुआ है इस पूरे धाम का। इस दिव्य धाम की अगर बात करें तो पहले चरण के परियोजनाओं का काम पूरा हो चुका है और पूरी परियोजना साल 2023 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। आज भगवान शिवशंकर के महादेव के रुद्राभिषेक के बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi कार्याभिषेक और कार्यांजलि भी प्रस्तुत करने जा रहे हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi एक अद्भुत उपहार देने जा रहे हैं श्रद्धालुओं को, अद्भुत उपहार, उपहार देने जा रहे हैं साधकों को, जो कि यहां से गौरीकुंड से लेकर भगवान kedarnath के धाम तक के रोपवे निर्माण के लिए परियोजना की आधारशिला प्रधानमंत्री Narendra Modi के करकमलों द्वारा रखी जा रही है। अभी यहां वायुमार्ग से आया जा सकता है, घोड़ों और खच्चरों के जरिए आया जा सकता है, पैदल आया जा सकता है। ये दूरी तकरीबन गौरीकुंड से 16 किलोमीटर पड़ती है। लेकिन जिस परियोजना की शुरुआत प्रधानमंत्री Narendra Modi कर रहे हैं, ये महत्वाकांक्षी परियोजना गौरीकुंड से 9.7 किलोमीटर के एरियल डिस्टेंस के जरिए एक रोपवे जरिए का निर्माण किया जाएगा और जिसको अगले वर्षों, कुछ 5-6 वर्षों में कम परिपूर्ण कर लिया जाएगा, संपूर्ण कर लिया जाएगा और अद्भुत होगा यह अनुभव भी बाबा के धाम में श्रद्धालुओं और साधकों के आने पर ये बेहद ही यातायात को सुगम करेगा। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने रोपवे, जो कि रोपवे गौरीकुंड से लेकर श्री kedarnath dham तक का जो निर्माण किया जाएगा और जिसकी दूरी, अ, 9.7 किलोमीटर होगी, एरियल डिस्टेंस जो होगा, उसका उन्होंने आधारशिला रखी है और अगले 6 वर्षों में ये पूरी की पूरी परियोजना निश्चित तौर से पूर्ण कर ली जाएगी। इस समय प्रधानमंत्री Narendra Modi भगवान kedarnath dham के परिसर में हुए विकास कार्यों का मुआयना कर रहे हैं, निरीक्षण कर रहे हैं।